अगर बात्रूम बनवाने जाते हैं तो एक चीज़ का ध्यान रखो बात्रूम में जो वेट एरिया यानि महाँ जाब शावर लेते हैं वो हमेशा बात्रूम के एक तरफ रखे और कुश्च करें कि वो एक तरफ दर्वाजे से दूर हो अभी भी आपको शावर एरिया, वाश बेशन और सीट के बीच में नहीं रखना है रखकोंगे तो होता क्या है कि सुवे सुवे आपना होगे, पूरा फ्लोड गीला कर दोगे उसके बात आप जितनी भी बात्रूम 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 यूज़ करोगे कोई ही बात आपको गीले पैद लेकि बात्रूम से बहर आने पड़ेगा और आपको पूरा एरिया गीला हो जाएगा और स्मार्ट बनिये और वेट एरिया को हमेशा एक कोने में रखी है अब आपको दो चीज़़े पता हैं पहली तो यह है कि बातों का वेट एरिया किस तरह परखा जाए और दूसरा यह है कि इंटीरियर और किसी भी जानकाने के लिए आपको यह चैनल के सब्सक्राइब करना चाहिए